हेलो दोस्तों मेरा नाम है विनीट और मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल यू एंड मी के अंदर दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर वीडियो के मादम से आपके लिए कोई ना को वास्तु का उपाय बताते हैं जिससे आप अपने घर के वास्तुदोशों को दो कर सकते हैं और हमारी हर वीडियो मेरे में कोई ना कोई ऐसा सोलुशन होता है जैसे कोई काम दिनने बरकत नहीं होगे दुकान पर बिकरी कम है या और दूसरी तरह कि जो समस्चाइं हम इंसान रूटीन में सम फेस करता है जैसे बरकत नहीं पैसे समंद्धे समस्चाएं है तो इस परकार के समश्याओं को लेकर जो प्रेशानिया इंसान जेलता है उनको कैसे दूर किया जाए घर पर ही छोटे छोटे उपाय करके हम हर एक प्रेशानिय के कोई ने कुछ सोलुशन आपको बताते रहते हैं दोस्तों तो आज की इस विली के वादम से हम आपको पताएंगे कि यदि आप नेमित रूप से एक कारिय करते रहते हैं तो आपको कभी भी धन सम्बंदी प्रेशानिया नहीं होंगी एससा कौण सा हुपाय दोस्तों आप भी सोचेंगे और सभी सोचेंगे कि धन-सम्बंदी प्रेशानिय तो हर एक इंसान अब फेस करता हर एक इंसान के सामने आती क्योंकि आज का कोई भी कारिय धनके विगैर होई ही नहीं जगता तो ऐसा कौन सा उपाय है यदि आप वैय करते हैं तो आपके अपने काम निम्हिया ऐसा इजाफ़ा हो जाएगा ऐसी बरकत हो जाएगी कि आप कभी भी जिल्गे में धन समंदी परिशारियां नहीं जेल पाएंगे तो आपके बाद धन की बरकत को बढ़ाने के लिए आप यहस्टी को पायसा कर सकते हैं आपको करना क्या दोस्तों आपके नियरबाई कोई भी तालाब होगा या कोई नदी होगी जहां पर मचलिया होगी तो आपको हर रोज शुबह नहान दोने के बाद नित्यकारिय करने के तो काउंटिंग नहीं है लेकिन ऐसी चूनगी रोलिया बनाएं और जाके नदी में अपने तालाब में जहां पर मचलिया हैं उनको हर रोज अगर आप खिलाते हैं तो इससे मालक्ष्मी सबसे अधिक परसन होती है और यह कार यह कैसा कारी है जिसके करने से नेवित रूप से आपको जो धन समदी परिशानियां फेस करनी पड़ रही हैं वह सब अपने आप ही दूर हो जाएंगी और जो मालक्ष्मी का आश्युवाद आपको सबसे अधिक नसीव होगा प्राप्त होगा और मचलियों को दामे खिलाने से जैसे आप जानते ना कि गाएं को गुड़ खिलाने से गाएं को रोटी जैने से गरैदोस दूर होते हैं विबदाएं दूर होते हैं इसी परकार मचली को यदि आप आटा डालते हैं तो इससे जो कारिया में रुकाउट आती है वो बादा दूर हो जाती है और यदि आपके कार्ये सारे ही बिगार वादा के पूरे हो जाएंगे तो आपकी दंसमधी परिशारी अपने आप ही दूर हो जाएंगी तो इसलिए यदि आप नेमी तुरूप से ये आठी की रूलिया बना कर नदी में या अपने तालाब में जाकर मचलियों को खिलाते हैं तो इस से आपके धनसमधी परिशारी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी तो आज एक छोटा सा आइडिया हमने इस वीडियो के मात्यम से आपको बता है कि नेमित रूप से करने से आप कैसे अपने धनसमधी परिशारियों को दूर भगा सकते हैं और भी लोगों तक पहुँचाने के लिए आप मारी वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों को शेर कीजिए और आप मारी चैनल को सस्क्राइब करना नहीं भूलें आप भी सस्क्राइब करें और अपने दोस्तों को भी सस्क्राइब करने को कहीं धन्यवाद